हेलो फ्रेंज वेलकम बेक टू माई यूटूब चेरल गैस आज का ये वीडियो काफी इंपोर्टेंट है जो मेरे एमकॉम के बच्चे जिन्होंने एक्जाम दे चुके हैं एमकॉम पार्ट 2 का एडमिसन लेना चाहते हैं तो मेरे जितने भी एमकॉम के बच्चे जो मेरे क्लास के भी है और जो मेरे यूटूब के वीडियो जो देखते हैं जो मेरे सब्सक्राइबर है Majority लोगों ने मेरे WhatsApp पे मेरे YouTube के वीडियो पे भी अगर जाके चेक करो के फ्रेंट तो उन्होंने काफी लोगों का डाउट था कि Sir हमने M.Com. Part 1 का exam दे दिया है अभी तक उसका कोई result नहीं आया है Mumbai University ने हमें message कर दिया है कि 20 August last date है हमें M.Com. Part 2 का admission लेने का तो कुछ बच्चों का कहना था कि Sir अगर हम एक subject में फेल हो जाते है दो subject में फेल हो जाते है हमें Katie लग जाते है या drop लग जाता है Mumbai University हमें पहले admission के लिए बोल रही है तो क्या ये मतलब allow है ऐसा है क्या real है क्या Mumbai University के तरफ से message आया है तो friends really बोलू तो इसमें मैं भी doubt था कि really है क्या तो मैंने एक friend ने मुझे suggest किया था कि सुरज नहीं admission करवा सकते है admission valid रहेगा बाद में मतलब exam हो जाए इनका बच्चों का मतलब जो भी admission है M.Com. Part 1 का research जब आएगा तब आएगा लेकिन admission पहले करवा लेने का तो मैंने एक दो जण को बोला था आप admission पहले करवा सकते लेकिन जब मैं भी university site पे गया जब हम detail भर रहे तो उसमें M.Com. Part 1 से M.Com. Part 2 में भी admission लेने वाले उसमें M.Com. Part 1 का result का मतलब तुम्हारा marks पूछ रहे तो मैरे एक सब्सक्राइब आ था जिसका नाम था निरंजन निरंजन Mumbai University गए थे आज ही गए थे जिसमें ये वीडियो अपलोड कर रहा हूँ आज ही के दे निरंजन गए थे university और उनसे जाके वो doubt पूछ किया क्योंकि मैंने उन्हें बोला भी था अवोईट कीजिए आपको जब रिजट आएगा उसके बाद ही admission करवाना है तो एमकों पार्ट वन के जितने भी बच्चे जिनोंने भी अभी exam दिया है तो आप टेंसन फ्री हो जाओ आपका जब रिजट आएगा तब ही आपको admission करवाना है अभी university ने जो message किया बिस तरिक तो आप उसी को लेगे हिडएक मत बनो अभी है अभी है अभी कोई नहीं admission है आपका marks आज आने दो जो आपके result होंगे उसमें जो marks होंगे वो ही आपको form में feel करना है और वो ही feel करके ही आपका admission होगा तो result आने के बाद ही आपका admission होगा तो जब तक के लिए wait कर लिजे result जब आपको आएगा पता चल जाएगा या तो मेरे वीडियो से भी आपको information दे दिया जाएगा अगर friends वीडियो अच्छा लगे तो please like, share, subscribe जरूर करना और जिस friend को नहीं पता है please उन लोगों तक मैरे इस वीडियो को जरूर भेजना thank you so much guys, फिर next वीडियो में मिलेंगे